हालो फ्राइंड्स वेल्कम टू मैं चैनल रामका गयन इंश्रूमेंट में तो आज का हमाय टॉपिक है री रेंज कैसे करते हैं डिफ्रेंशल पेसे ट्रांस्मिटर में तो यहां कोई भी ट्रांस्मिटर उसको अगर हमको नया रेंज हमको डालना है एक्जिस्टिंग में से क हम लोग किस हिस्टा से डालेंगे कौन से फॉर्मूला बेस पर डालेंगे तो उसका फॉर्मूला उसका फॉर्मूला में क्या हम पूट करेंगे तो हमको वह वैल्यू मिल जाएगा नई वैल्यू स्टार्ट करते हैं वीडियो अभी आप इस slide में आप देखेंगे उसका formula और questions कौन सा होता है किस नाम से हम लो questions बोलेंगे वो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक screen आगी यहाँ पर इसमें आपको दिख रहा है how do you calculate new factor from new range using old factor and old range इसका मतलब क्या है old factor और old range जो भी रहेगा मतलब differential pressure जो DP generate होगा MMS वो और जो old range होगा हो तो उसके हिसाब से आपको जो range चल रहा है हो तो आपको पता ही होगा तो हम लोग को old range क्या चल रहा हो तो पता ही होगा लेकिन उसके हिसाब से नया range क्या डालना है तो हम लोग को कैसे पता चलेगा तो उसके हिसाब से मैं देखता हूँ यहाँ पर आपको दिख रहा है एक formula दिख रहा है q1 upon q2 equal to under root delta p1 upon under root delta p2 so यहाँ पर q1 जो है old flow है q2 आपका new flow और under root में delta p1 का है old dp और under root delta p2 में new dp it means old flow जो आपका square root से हम लोग जो भी differential pressure show करते हैं तो old flow क्या चल रहा है कितना kg पर और चल रहा है और नया में आपको कितना kg पर और चाहिए so old flow के साब से कितना dp generate होगा तो उसके साब से नया dp क्या होगा यहां पर हम लोग q2 क्रॉस करके देखेंगे तो q2 equal to क्या हो जाएगा q1 into under root delta p2 upon under root delta p1 तो यहां पर new flow निकालना के लिए हम लोग को क्या चीए q1 equal to old flow और into करके new dp जो भी new differential pressure जो हम लोग को देना है कि बाई इतना जैसे 2000 पहले में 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 चड़ा था उसको मेरे को 25 कर देना है कि बाई मुझे 25 यहां पर डिफ्रेंट से जन्रेट होगा तो पत्चीसो के इसाब से कितना फ्लो मिलेगा और under root में old dp जो अब था उसके हिसाब से मतलब old flow के हिसा against में old dp जो था वो डाल देना है यह बहुत ही important formula बतलब कोई बी इंडेस्ट्री में आपको rearrange हमेशा करना ही पड़ता है सो rearrange करने के लिए आप यहां पर यह formula यूज कर सकते हैं इसमें कोई भी कुछ भी निकाल सकते है old flow निकालना है या new आपको dp निकालना है या तो new flow निकालना है जो भी आपकी requirement हो उसके साब से आप यहां पर निकाल सकते हैं यह formula के साब दाफर तो formula याद कर लेजे q1 upon q2 equal to under root में delta p1 upon under root delta p2 q1 आपका क्या है q1 q1 और p1 q1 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 आप याद कर लेजे कि old वाला है तो old वाला उपर आएगा और नीचे वाला q2 p2 जो लिखाए हूँ आपका क्या आएगा नीचे की साइड आएगा new वाला तो ध्यान रखेजे q1 upon q2 old divided by new old divided by new ऐसे करके आप याद कर लेजे एक एक एग्जम्पल देख लेते हैं यहां पर कि q1 upon q2 equal to under root delta p1 upon under root delta p2 यहां पर में q1 कितना लिया हूँ 8000 kg पर वर कमेरा old fluid चल रहा है कि इसका डिफेरेंसर प्रेशर मैंने आपको यहां पर बढ़ा दिया कि बाए वर्ड़ दिखाएगा 8000 kg पर वर अभी मेरे को अभी मुझे इसका डिफेरेंसर प्रेशर मैंने आपको यहां पर बढ़ा दिया कि बाए वर्ड़ दो हजार पे मेरा 800 kg पर वर मिल रहा था अभी मैंने डिफेरेंसर प्रेशर यहां पर मैंने क्या कि बढ़ा दिया है 2000 से कितना कर दिया 3000 कर दिया जब 3000 का डिफ्रेंस से प्रेसर जेनरेट होगा तब कितना फ्लो मुझे मिलेगा तो उसका कैलोकुलेशन के लिए भी मैंने आपको बताया था एक क्यू टू इक्वल टू क्या था किवन इन्टू अंडरूट में डेल्टा पी अपॉन डेल्टा पी ओन इन्टू में क्या आएगा अंडरूट में डेल्टा पी तू मतलब नया जो भी डिपी जनरेट होगा वो तो नया डिपी हमनों कितना डाला है वो भी और डिवाइड में डेल्टा पी बताब जो ओल्ड आपका differential pressure generate होता हो तो Q1 क्या होगे 8000 kg पर और यह क्या है आपका old flow चल रहा था into में नया dp आपका कितना देना है 3000 दिया आपने कि नया dp generate होगा तो नया flow कितना मिलेगा तो 3000 divide में में आपका क्या होगा old dp the differential pressure old generate हो तो old कितना था 2000 एफ इतना आपका flow generate होगा है आप तो समझ कियो किस फर्मुला का तो आपका यह इन देपी शेल वाट इप सील पोड सार यूस्ट इसका मतलब क्या है से क्यों करते कैसे करते हैं और सील पॉट का क्या काम है सो ृ स विख़्ट कीblaze निकाल सकते हैं गर और what if sealpots are used, on services where sealpots are used, isolate the primary isolation wall and open the vent wall, मतलब sealpots का use, service में तपकन कैसे करना है, फिर प्रामेरी आशोलेशन वाल दोनों है, वो उसको क्या करना है, isolation wall को isolate करतेना है और vent wall को फिर open करतेना है, मतलब दोनों आपको isolation wall बंद करतेना है, उसकी बाद से vent wall आपको खोल देना है, तो यहां भी यह question दे आपको पोच सकते हैं, कि vent wall हम लोग कैसे differential pressure से vent करते है, तो आप यहां पर देख लिजे, air is vented by opening the vent plug and a liquid service transmitter, तो यह भी बहुत important question है, कभी भी instrument के questions, instrumentation के question में कभी भी इसको पोच सकते है, तो यह definition याद कर लिजे, इसका answer कैसे लिखना हो, याद कर लिजे, ऐसी यह इतने सारे questions मैं आपको पेचले वीडियो में भी दिखा चुका हूं, कौन कौन से questions में cover होगा है, 17th question मतलब यहापर मैंने cover कर चुगा, तो 18th में आपको square root क्यों लगाते हैं, वो में आपको बताने वाला हूं, उसको detailed video में आपको बता दूँगा, लेगिन just for your information में आपको बताने वाला हूं, क्योंकि यहापर different निकालने के लिए, आपको square root calculation भी आना चाहिए, यहाँ पर देख सकते हैं, why flow is measured in square root, जो हमारा differential pressure होता है, वो क्या होता है, square root, जो भी flow होता है, हमारा क्या होता है, square root में होता है, under root, differential pressure जो होगा, वो square root में होता है, okay, so यहाँ पर, जैसे ऐसे मुलब क्या है, 0 से 1 के बीच में, अगर हमारा क्या value होता है, तो differential pressure मतलब, ज़्यादा हम लोग को रहता है, जैसे 25 का हम लोग square root निकालेंगा, तो values क्या मिलती है, हम को small मिलती है, 25 का 5 मिलता है, okay ना, उसके साब से 100 का 50 मिलता है, है, उसके साब से जैसे भी, हम लोग जैसे से square root बढ़ाती है, यहाँ चार का कितना दो निकलता है, square root 9 का, जैसे वैसे ही, 0 से 1 के बीच बागर हम करते हैं, तो square root मतलब, small dp जब generate होता है, तो क्या हो जाता है, flow up को ज़्यादा मिलता है, तो इसके साब से यहाँ पर एक formula रिशार्ट करते हैं, कि उस 4 milliampire पर 4 मिलेगा, 8 पर 12 milliampire का generate होगा, 12 पर 15 और 16 पर 17.86 milliampire generate होगा, 20 पर 20 milliampire, इसका डेटल वीडियो में आपको बता दूँगा, मैं जमनलब square root का मतलब यही है, कि measure square root में इसले करते हैं कि 0 से 1 का जो value जो होता है, उसका अगर हम square root निकालते हैं तो उससे बड़ी value मिलते हैं, इस वेज़े से हम लोग square root लेना पड़ता है, यहाँ पर definition में देख सेते हैं कि आपका flow varies directly as the square root of differential pressure, q is equal to under root में delta पे, ऐसा भी आप लिख सकते हैं, तो इस video में हम लोग ने rearrange करना आपको सिखा है कि अगर हमके बास old flow है, new flow या old dp है तो ने dp कैसे निकालना है, कैसे भी आप निकाल सकते हो, square root क्यों लगाते हैं हम लोग और उसमें different plug का क्या काम होता है, differential pressure transfer तो यह वो तीन questions मैंने इस topic में covered कि हैं, ऐसे useful questions मैं आपको आगे बताते रहूँगा answer के साथ में, आप सो हमारे चैनल के साथ जोड़ रहन के धने बाद लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राब करें,